अज हम इस एपिसोड में बोड़ाफोन आइडिया एयर्टेल के न्यू प्लान के बारे में जानने वाले हैं लास्ट में जियो के भी न्यू प्लान जानेंगे एयर्टेल और बोड़ाफोन आइडिया के नई टेरिफ तीन दिसंबर 2019 से लागू हो गए हैं एक 119 रुप्ये वाले एयर्टेल प्रिपेड प्लान के लिए अब जुकाने होंगे 148 रुप्ये एयर्टेल और बोड़ाफोन आइडिया ने हाल ही में अपने टेरिफ में इजाफे की घुशना के बाद नई टेरिफ प्लान से परदा उठाया था एयर्टेल और बोड़ाफोन आइडिया के नई टेरिफ 3 दिसंबर 2019 से लागू हो गए हैं आप लोगों की जानकारी के लिए बता दे कि एयर्टेल के नई अनलिमिटेड प्लान 119 रुप्ये से शिरू होकर 2398 रुप्ये तक जाते हैं वहीं, बोड़ाफोन आइडिया के प्लान 119 रुप्ये से शिरू होकर 2399 रुप्ये तक हैं बोड़ाफोन आइडिया और एयर्टेल के ये प्लान एक दूसरे को टककर देगे तो आईए आपको बताते हैं इन प्लान के साथ मिलने वाले फायदों के बारे में डॉट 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 एयर्टेल के नए 148 रुप्ये वाले प्लान की वैधता 28 दिनों की है इस प्लान के साथ unlimited कॉलिग 2GB डेटा और प्रतिदिन 300 SMS के साथ आता है दूसरी तरफ बोटा फोन आईडिया के 149 रुप्ये वाले प्लान में unlimited voice call 2GB डेटा और हर दिन 300 SMS मिलते हैं इस प्लान की भी वैधता 28 दिनों का एहा FUP के साथ of net call के लिए 1000 मिनिट एर्टेल के 248 रुप्ये वाले प्लान के साथ unlimited calling 100 SMS प्रतिदिन 1.5GB प्रतिदिन के साथ आता है वहीं दूसरी तरफ बोटा फोन आईडिया के 249 रुप्ये वाले प्लान के साथ unlimited voice call प्रतिदिन 1.5GB डेटा 100 SMS प्रतिदिन मिलत एहा FUP, FUP के साथ of net call के लिए 1000 मिनिट एर्टेल के 298 रुप्ये वाले प्लान के साथ यूजर को 28 दिनों की वैधता के साथ 2GB प्रतिदिन unlimited calling और 100 SMS प्रतिदिन की सोग धा मिलती है वहीं, Vodafone Idea के 299 रुप्ये वाले प्लान के साथ unlimited voice call प्रतिदिन 2GB डेटा और हर रोज 100 SMS दिये जाते हैं इस प्लान की भी वैधता 28 दिनों की है FUP के साथ of net call के लिए 1000 मिनिट अब बात करते हैं यह टेल के 598 रुप्ये वाले प्लान की इस प्लान के साथ यूजर को 84 दिनों की वैधता के अलावा unlimited call प्रतिदिन 1.5GB डेटा और 100 SMS प्रतिदिन की सुविधा मिलती है वहीं, दूसरी तरफ Vodafone Idea के 599 रुप्ये वाले प्लान की भी वैधता 84 दिनों की है यह प्लान unlimited voice call ए शूम्य शूम्या SMS प्रतिदिन और हर दिन 1.5GB डेटा की सुविधा से लेस है एहा FUP के साथ होफ नेट कॉल के लिए 3000 मिनिट 84 दिनों की वैधता वाले एरटेल के 698 रुप्ये वाले के साथ unlimited calling, 100 SMS प्रतिदिन और 2GB डेटा प्रतिदिन दिया जाता है वहीं, दूसरी तरफ वोटा फोन आइडिया के 699 रुप्ये वाले प्लाव नके साथ unlimited voice call हर रोज 2GB डेटा और 100 SMS प्रतिदिन की सुविधा मिलती है एरटेल की तरह वोटा फोन आइडिया के इस प्लान की भी वैधता 84 दिनों की है एहा FUP के साथ of net call के लिए 3000 मिनिट अब बात एरटेल के long term plan की 1498 रुप्ये वाले प्लान की वैधता 365 दिनों की है यूजर को इस प्लान के साथ unlimited calling 3600 SMS और 24 जीवी डेटा मिलता है वही वोटा फोन आइडिया के 1499 रुप्ये वाले प्लान के साथ unlimited voice call 3600 SMS और 24 जीवी डेटा दिया जाता है इस प्लान की भी वैध ताभी 365 दिनों की है एहा FUP के साथ of net call के लिए 12,000 मिनिट एटेल के 365 दिनों की 2398 रुप्ये वैधता वाले इस प्लान के साथ यूजर को unlimited calling हर रोज 100 SMS और 1.5 GB प्रति दिन दिया जाता है वही दूसरी तरफ वोटा फोन आइडिया के 2399 रुप्ये वाला प्लान unlimited voice call एक दशमलव 5 GB डेटा प्रति दिन और हर रोज 100 SMS की सुविधा से लेस है इस प्लान की भी वैधता 365 दिनों की है एहा FUP के साथ of net call के लिए 12,000 मिनिट इन बताए गए प्लान के अलावा वोटा फोन आइडिया का 389 रुप्ये वाला प्लान भी है इस प्लान की वैधता 84 दिनों की है और यह unlimited voice call 6 GB डेटा और 1000 SMS की सुविधा प्रदान करता है एहा FUP के साथ of net call के लिए 3000 मिनिट कौल करने वाली बात यह है कि वोटा फोन टो वोटा फोन और वोटा फोन टो आइडिया और इसके विप्रीत call को on net माना जाएगा प्लान में free usage के बाद of net call के लिए 6 पैसे प्रती मिनिट का शुल्क लिया जाएगा इसके अलावा, 4 नए first recharge option भी हैं और इनकी कीमत 97 रुप्य, 117 रुप्य, 297 रुप्य और 647 रुप्य है Reliance Jio latest plans, Reliance Jio के नए plan पुराने plan की तुल्णा में 49 प्रतिशत तक महंगे हैं और इन ही 6 December से लागू किया जाएगा Airtel और Vodafone से मुकाबले के लिए आई Jio new plan 6 December से लागू होंगे Reliance Jio के नए plan Airtel और Vodafone idea के बाद अब Jio ने अपने नए plan की घुशना कर दी है Company ने इन हे all-in-one plans नाम दिया है याद करा देखि Airtel और Vodafone idea ने कुछ दिनों पहले ही अपने नए प्रा पेट plan से पर्दा उठाया था और ये नए plan 3 December से लागू हुए है वहीं दूसरी तरफ, Reliance Jio के नए plan पुराने plan की तुलना में 49 प्रतिशत तक महंगे हैं और इन हे 6 December 2019 से लागू किया जाएगा Graph Calculation के अनुसार, नए plan Airtel और Vodafone idea के नए call और data tariff plan की तुलना में 25 प्रतिशत तक सस्ते हैं नए tariff के अनुसार, Jio user को 84 दिनों की वैधता के लिए 555 रुप्ये चुकाने होंगे इस plan के साथ प्रतिदिन 1.5 GB data मिलेगा, यह plan company के समान benefits के साथ आने वाले 399 रुप्य वाले plan की तुलना में 49 प्रतिशत महंगा है Reliance Jio के 153 रुप्य वाले plan के लिए अब 199 रुप्य, 198 रुप्य वाले plan के लिए 299 रुप्य, 299 रुप्य वाले plan के लिए 399 रुप्य, 399 रुप्य वाले plan के लिए 399 रुप्य, 448 रुप्य वाले plan के लिए 599 रुप्य, 1699 रुप्य वाले plan के लिए 129 रुप्य चुकाने हो के साथ आते हैं और जिनकी कीमत 299 रुप्य के आसा पस है उनसे 25 प्रतिशत तक सस्ता है जियो न्यू प्लान्स को लेक रदावा किया गया है कि यह पिछले प्लान की तुलना में जियो यूजर को 300 प्रतिशत तक के ज्यादा बेनिफिट्स देंगे इसका डिटेल्स में के साथ शेयर करो और कोई क्वेश्चिन हो तो निचे कमेंट करो